हेलो फ्रेंड्स आच्छा अपला पॉइंट आहे मेथड फॉर अप्टेनिंग कोहिरंट सोर्सेज अपन नेक्स्ट आधी चा पॉइंट मदे पाहि लिला है स्टेडी इंटर्फरेंस पैटर्न प्रोड्यूस करने सथी काई कंडिशन्स रिक्वार्ड आहे तर तचा मधी आपन फास्ट कंडिशन्स आपजर के लिए ढ क्यार्ण। ऐख पॉर्सेज साफ लाइट शूड वी कोहिरंट दोनी सोर्सेज या लाइट चेपन आपजर करना रेथ तर त्या कोहिरंट सोर्सेज आपन केश है प्रोडिूस करू शुकतो ही आपलेले या पॉइंट मदे बगाईचा याचा आधी सुद्धा आपन जावेस इंटर्फेरंस पाटर्न इंटर्फेरंस सुरू केला होता that's always आपन आशा काही मेथर्ड्स बगितले होता कि जाचा थ्रू आपलेले कोहेरंट सोर्सेस मिलू शक्तात आथा इथा आपलेला बगा त्या दोन कंडिशन्स काही होता त्या आपन काही करो थो तो एक तर ओपेक स्क्रीन एका सिंगल सोर्स समोर और त्या सिंगल सोर्स त्रू इमिट होनारा लाइट वेवस चा पाथ मदे आपन ओपेक स्क्रीन आशे प्लेस करत हो तो कि जा स्क्रिशन ला न्यारो श्लिट्स प्रोड्यूस के लेले न होते enn It says söyle दो न्यारो स्लिट्स प्रोड्यूस के लेले furry- process अशा प्रकार ची ओपीक स्क्रिशन आपन लेक्ष तो कि स्कुषक उपर पात अफ धी लाइटं आपन प्लेस करतो तो तैचा थ्रू आप लेला दोन कोहिरेंट सोर्सेस अपजर हो शकत होते क्यों दुसरी आपन मेथड़ती था आपन लक्षाद गिवो शकतो कि कॉन्वेक्स लेंज जो आ है तो आपन या लाइट रेज चा मधे आपन प्लेस करू शकतो क्यों मां कॉन्वेक्स लेंज चा फोकस वरती आपन प्राइमरी सोर्स जो आपन सोर्स गित लेला है तो सोर्स आपन त्या कॉन्वेक्स लेंज चा फोकस वरती आपन प्लेस करू शकतो आणि त्याचा थ्रू सुद्धा अपलेला दोन सोर्स S1 और S2 अशे दोन सोर्सेस इथा प्रोडूस हलेले आपजर हूँ शक्तत मंज़े आपन यहा दोन मेथड ने तर नॉर्मली कोहिरन सोर्सेस प्रोडूस करूँ शक्तो त्यातला पहिले आपन मेथड बखागा इथा आपले स्क्रीन वरती दिशते हैं बाइ उजिंग लाइड्स मीरर हाँ ही एक खुप आशे एक्स्टेंसिवली यूजड होना रहे डिवाइस है बर्याज दा हे डिवाइस यूज केले जातो टू प्रोड्यूस साच कोहेरंट सोर्सेस कोहेरंट सोर्सेस तैर करने साथी यह डिवाइस बर्याज दा यूज केले जाऊ शक्त छ लॉइड्स मीरर रासं तह नावा है य Lori बखा काय होते है यह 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 प्रकरचस जो सोर्स है यह प्रकर्च जे कही डिवाइस हाए यह जातुरों आपन कोहिरंट सोर्से कशे प्रोड्यूस करूँ शुक्तों आपले कड़े प्राइमरी सोर्स है थोड़के आपन इथे लक्षा दिवेद हाँ है आपला प्राइमरी सोर्स मंजे आपला मेन सोर्स जो real source है हाँ है अपला primary source यहाँ primary source मधून जा light emit होता है हाँ primary source certain distance वर्थियापन screen person या screen person certain distance वर्थियापन हाँ primary source ठेव लेला है जो real source हाँ है या real source मधून जा light rays या screen वर्थि इंसिडन्ट होना रहे या light rays कही directly incident होता है फर्स्ट ही second wave है हाँ थोड़ा है या directly screen वर्थि इंसिडन्ट हाले ले दिशता है पन कही waves some of the waves are incident after reflection on the mirror mirror वर्थि reflection होन या दोन waves इथा दिशता है तुमाला या दोन waves से काय होता है reflection होता है on that mirror इथा जो mirror है या mirror वर्थि इंसिडन्ट होता है तैन अंतर तैन चा reflection जाले ले तो माला इथा अबजर होता है और reflection तै स्क्रीन वर्थि incident होता है पन है जा reflected waves जा है when we observe that reflected wave तो आपले ले अशा अबजर होता है तै तै रिफलेक्टेड वेव एका virtual source कड़ून आले ले अहित अशा अपले ले तिथा observe होता आणि ते चा थू अपले ले ले नेक्स्ट source as to तिथा produce जाले ले ले दिसतो कि जो virtual आस तो अनि यह चत्रु आपलेला दोन सोर्से सिता प्रोडूज जालेला दिसना रहेत जी था काय होता है तर एक आपन प्राइमरी सोर्स इता गेतो है जो कि रियल असना रहे त्या रियल सोर्स पसुन लाइट या इंसिडेंट होना रहे इस स्क्रीन कही डारेकली इंसिडेंट होता है कही या आफ्टर रिफ्लेक्शन इंसिडेंट होता है पन रिफ्लेक्टेड लाइट या जा आपन आपसर करना रहो दे रिफ्लेक्टेड लाइट आपियर्स तु कम फ्रामे वर्चुल सोर्स यह अप्लेल आशा पद्धतिन आपेर जाले लिया असनारे कि त्या अप्लेल वाटेल कि त्या वर्चुल सोर्स काड़ून आले लिया आहेत and then here we observed the two sources that two sources are the coherent sources आनि आता हे जे दोन sources अप्लेल इता अप्लेल अप्लेल होता है यह दोन ही sources अशनारा है coherent sources ही हाँ first source अशेल आणि हाँ virtual source produce हाला that is the second source आणि इता जो pattern produce होईल तो अशनारा है तुम्चा interference pattern कि मैं त्याला आपन मनुशक्तो interference zone अशा पद्धतिन आपन यहाँ light mirror साइथ यूज करू शक्तो to produce the coherent sources है coherent sources produce करने साथ आणि आशा प्रकरे Lloyd mirror चा यूज करत अस्तो that is the first method to obtain the coherent sources अशेल आजोन एक method है जी खुब महत्वाची आणि ती method सुधापन बर्याजदा experiments मधे यूज करत अस्तो that is now we observe the second method second method fresh nail prism क्यों आपन तेला मनुशक्तो by prism fresh nail by prism और only by prism सुधा आपन तेला मनुशक्तो हाँ by prism मधे बगा काई के लिला स्तो अशा prism तिथा यूज के लिला स्तो कि त्या prism जा जो एंगल है refracting angle हाँ खुब मिनिमाम आस्तो very minimum refracting angle of the prism is very minimum जवर पास 30 minutes to 1 degree परेंत्या चा refracting angle असुशक्तो यूढ़ा minimum refracting angle prism चा असुशक्तो अशे दोन प्रिजम एक में कानला जर कनेक्ट के ले अंगल तुम्हे आपजर करता है तो जवर पास एक्षे आइंशी चा तो जवर पास एक्षे आइंशी हाँ शुशक्तो क्यों जवर पास एक्षे सत्तर चा पूढ़े तुमाला तो अंगल आपजर हुशक्तो तो जवर प्रिजम में एका स्लिट सार्खा सुधा बिहेव करूशक्तो बट डाट है उस्मॉलेस्ट वर्टेक्स एंगल स्री लार्जेस्ट वर्टेक्स एंगल 180 चा जवर पास तुमाला वर्टेक्स एंगल तिथा बाइप्रिजम चा अबजर हुशक्तो आणि तुझे कही तुम्ही तिथा प्रिजम यूज के लिले असना रहे जे तो बाइप्रिजम प्रोडूस करने साटी जे दोन प्रिजम यूज के लिले असतील तर ट्यांसा रिफ्रेक्टिंग अंगल हाँ खुप स्मॉल असतो नियरली 30 मिनिट टू वन डिगरी परेंत तुम्हाला दीता अब्जर्वेशन में वो शकता आता इता तुम्हाला या बाइप्रिजम फ्रेशनल बाइप्रिजम ज सोर्स या बाइप्रिजम जव आपन प्लेस करना रहोत तर त्या वेश तुम्हाला तिथा कोहिरंट सोर्सेश प्रोडूच जालेले दिस नारेत बगा कहा कि लजात grocery farm Chicken असा अपने एकस्परेमेंट है आछा प्रकरचे बाइप्रेशम से यूज करत तो ए त्थे बाइप्रिजम जो रिफ्रेक्टिंग ज आए तर तो रिफ्रेक्टिंग एज त्हा सलीट ला प्लेस कि ला जात Two स्लीट है ही स्लीट है था आनि याचा रिफ्रेक्टिंग एज जो असना रहे हे दोनी एक मेकनला प्यारलली प्लेश के लिले असता जावेस आपन एक्सपरिमेंट अबजर करतो है एक्सपरिमेंट करना रहोत त्यावेस याउची पोजिशन अशे असना रहे ऐसलीट ला यचा रिफ्रेक्टिंग एज बाइ प्रिजम चा रिफ्रेक्टिंग एज हा पारलल असना रहे ही बोथ हार पारलल टो एच अदर आणि जाए देन नाव मोनोख्रोमेटिक लाइट क्या नारोख्रोमेटिक मधून पास होईल या नारोख्रोमेटिक लाइट पास होना रहे और फॉल आउन दी बाइप्रिजम या नेरो स्लीट मधून मोनोक्रोमेटिक लाइट पास जालिये और या बाइप्रिजम वर्ती फॉल जालिये तब गाई ये था दी स्थाइट आप लेला है बाइप्रिजम वर्ती इंसिडेंस जालिये लाइट वेवज आणि दोलियों मोनोक्रोमेटिक लाइट लाइट और जालिया बाइप्रिजम वर्ती जावेद्स या मोनोक्रोमेटिक लाइट इंसिडेंट हो ना रहेट then that two halves are form virtual images S1 and S2 है दोन halves S1 and S2 S1 and S2 अशे दोन virtual images तिथा प्रोडूस करना रहे and when we observed the interference pattern or light come from this prism we अपलेला अशे लक्षा तिता कि light come from that two virtual sources S1 and S2 या दोन सोर्स करना रहे है अशे अपलेला तिता अप्सर होता because the two halves of the biprism produce that two virtual images S1 and S2 and these two S1 and S2s are the coherent sources है जी तुम्हारा दोन virtual sources produce हालेले दिस्तात so virtual images S1 and S2 produce हालेले दिस्तात and that are the coherent sources या तुम्हास तत coherent sources that coherent sources obtained from a single source हाँ जो coherent source तुम्हाला दिता produce हालेला दिस्तात तरहे दोनी sources से single source पासुन तयार जालेले अस्तात कि मां single secondary sources सुशो को शक्तो कदा जी तो जसकी या डाइग्राम मदे हाँ तुम्हा में सोर्स है अनि या स्लीट मधून पास करून मग तुम्ही बाइप्रिजम वर्ती त्या वे उस इंसिदेन करता है पन बाइप्रिजम काय करना रहे बाइप्रिजम प्रोडूस दी तू वर्चुवल इमेजेस आनि त्या दोन वर्चुवल इमेजेस असना रहेत कोहिरेंट सोर्सेज यह का यह दाट मेंस दी टू वेवस कमिंग फ्रॉम एस वन एस टू या तुम्हाला इंटरफेर जाले लिया प्रॉपरली आप्जर करता यह शक्तात अंड वी आप्जर्ड दी डार्क आंड ब्राइट फ्रिंजेस ज़सके आपन एंग्स डबल स्लीट एक्सपरिमेंट मधे बगित लेला है तर एंग्स डबल स्लीट एक्सपरिमेंट मधे जाशा प्धतिने आपन दोन सोर्सेज आपजर केले आनि ताचा थ्रू आपन जे इंटरफेरंस पाटर्न आपजर केला होता ताशा प्धतिने चापन यह बाई प्रिजम चा यूज शक्तो आणि ताचा थ्रू आपले आला प्रोपर इंटरफेरंस पाटर्न प्रोड्यूस करता यह शक्तो आशा प्धतिने दाट इस दी टू मेथर्ड्स बाई विच वी प्रोड्यूस दी कोहेरंट सोर्सेज फर्स्ट पहिला आपन बगित लाए लोईट्स मिरर आड नेक् प्रोड्यूस करू शक्तो ओके फ्रेंड्स थैंक यूँ